Hello and welcome. Central recruitment cell में बहुत बड़ी रिक्रूटमेंट आई है, उसमें fireman के लिए पोस्ट आप apply कर सकते हो और आप tradesmate के लिए भी apply कर सकते हो। बहुत सारे पोस्ट निकले हैं, सेंट्रल रिक्रूटमेंट है ये, इसमें सेंट्रल पोस्ट्स है ये, तो आप चाहो तो इसमें apply कर सकते हो। jammu kashmir के लिए भी बहुत सारी वैकेंसीज़ है और यहाँ पर jammu kashmir के लिए fireman है 119 और tradesmate है 181। तो आप चाहो तो इसमें apply कर सकते हो और मैं सारा प्रोसीजर दिखाऊंगा दिखाऊंगा कि आपने किस तरह apply करना है। इसके बाद भी आ, मेरी कोशिश होगी कि मैं इस पर वीडियो अपडेट्स देता रहूं। अगर ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रहा तो इस वीडियो को लाइक कीजिए और इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए आने वाले अपडेट्स के लिए। चलो मैं आपको अब आ, ले चलता हूं कि आपने किस तरह apply करना है।
आपने गूगल सर्च में क्या लिखना है, aoc recruitment, इसकी लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे रखी है, तो आप चाहो तो वहाँ से आप क्लिक करके इस वेबसाइट पे पहुँचोगे। तो जैसे ही मैंने ये यहाँ पर सर्च करना सर्च किया तो यहाँ पर ऐसा पेज ओपन हो जाएगा। तो यहाँ पर तीन ऑप्शन आते हैं, नीचे आप देखेंगे candidates login, sign up, candidates centre login, online application. आपने यहाँ पर कैंडिडेट्स लॉगिन पे क्लिक करना है। तो यहाँ पर कैंडिडेट्स लॉगिन पे क्लिक करते ही यहाँ पर अगर आपने पहले से ही इसमें अकाउंट बना रखा है तो आप अपना ईमेल देंगे और पासवर्ड देंगे। जब आपने अकाउंट बनाया तो उस वक्त क्या आपने पासवर्ड रखा वो देंगे और यहाँ पर जो कैप्चा है वो देंगे। लेकिन आपने अगर नहीं बनाया है, अकाउंट नहीं बनाया है, तो आप यहाँ पर क्रिएट न्यू अकाउंट पे आप क्लिक करेंगे। यहाँ पर क्रिएट न्यू अकाउंट पे क्लिक करते ही आप नीचे आएंगे। तो यहाँ पर आप यहाँ पर आप टाइप करेंगे, आप लड़के हो तो मिस्टर पे क्लिक करेंगे, अगर गर्ल हो तो मिस पे क्लिक करेंगे। तो यहाँ पर मैंने मिस्टर पे क्लिक किया। यहाँ पर अपना आप फर्स्ट नेम देंगे, जैसे आपका नाम एजाज़ अहमद भट्ट है तो यहाँ पर आप एजाज़ लिखेंगे, तो यहाँ पर अहमद लिखेंगे और यहाँ पर भट्ट लिखेंगे, BHAT। तो आपका नाम पूरा आ गया। यहाँ पर आप अपनी DOB देंगे एज़ पर स्कूल रिकॉर्ड, यहाँ पर आप अपनी DOB देंगे, दिन क्या है और मंथ क्या है और ईयर क्या है। DOB देने के बाद आप यहाँ पर अपने फादर का नाम देंगे, फुल नेम देंगे, एज़ पर स्कूल रिकॉर्ड देंगे जो टेंथ के मार्क्स कार्ड या DOB पे होगा। यहाँ पर आप चेक करेंगे मेल, फीमेल और ट्रांसजेंडर, इस पर आप टिक करेंगे, मार्क करेंगे यानी चेक करेंगे। यहाँ पर अपना मोबाइल नंबर देंगे <clears throat> और यहाँ पर अपना ईमेल देंगे। ईमेल वो होना चाहिए जो आपके मोबाइल में एक्टिव हो। और यहाँ पर अपना पासवर्ड आप डालेंगे, कोई पासवर्ड आप सेट करेंगे, उस पासवर्ड को यहाँ पर कंफर्म करेंगे। और उस पासवर्ड को कंफर्म करने के बाद जो यहाँ पर कैप्चा दिया हुआ है वो आप यहाँ पर डालेंगे। कैप्चा ना समझ में आए तो यहाँ पर रिफ्रेश कैप्चा पे आप क्लिक करेंगे, तो यहाँ पर ये कैप्चा डालेंगे, फिर आप रजिस्टर लॉगिन पे आप क्लिक करेंगे।
रजिस्टर लॉगिन पे क्लिक करने के बाद जो आपने ईमेल दिया और जो आपने फ़ोन नंबर दिया, उन दोनों में मैसेज ओटीपी आ जाएगा। आपको अपने ईमेल में जाना है, जो एक्टिव ईमेल हो जो आपने दिया, और वहाँ पर आपने ओटीपी जो आपका आया है वो ओटीपी आपको यहाँ देना है। और नीचे जो मोबाइल नंबर यहाँ दिया हुआ है, आप अपने मैसेज बॉक्स में जाके वहाँ पर मोबाइल नंबर, यहाँ पर मोबाइल नंबर पे ओटीपी जो आया वो ओटीपी यहाँ देंगे और नीचे आप कैप्चा डालेंगे और कैप्चा देने के बाद यहाँ पर वेरीफाई ओटीपी पे फिर आप क्लिक करेंगे। तो वेरीफाई ओटीपी पे क्लिक करने के बाद हमारी रजिस्ट्रेशन कंप्लीट होगी और ईमेल और फ़ोन नंबर भी वेरीफाई हो गया। तो जो आपने अब ईमेल और पासवर्ड रखा है वही आपका लॉगिन आईडी और पासवर्ड है।
तो जैसे ही मैंने रजिस्ट्रेशन को कंप्लीट किया, अब मैंने वो ईमेल यहाँ देना है जो मैंने रजिस्ट्रेशन में डाल दी और वो पासवर्ड यहाँ देना है जो मैंने रजिस्ट्रेशन के दौरान मैंने पासवर्ड क्रिएट किया। और यहाँ पर ये कैप्चा मुझे देना है। कैप्चा समझ में ना आए तो यहाँ पर रिफ्रेश कैप्चा पे आप क्लिक करेंगे। तो कैप्चा देने के बाद आप यहाँ पर फिर लॉगिन पे आप क्लिक करेंगे।
तो लॉगिन करने के बाद आप यहाँ पर सारे बॉक्स को आप चेक करेंगे।
ये कुछ इंस्ट्रक्शन दी गई हुई है कि आपने फॉर्म कैसे फिलअप करना है, एप्लीकेशन फॉर्म कैसे फिलअप करना है। तो यहाँ पर आपने ये भी चेक करना है और agree and continue to fill online application पे आपने क्लिक करना है। तो यहाँ पर आपका फर्स्ट पेज ओपन हो जाएगा। आपने यहाँ पर चूज़ करना है कि आपने fireman को apply करना है या tradesman, ट्रेड्समेट्स को apply करना है। और यहाँ पर कैटेगरी मैंने चूज़ करनी है, एसटी है, एससी है, ओबीसी है, ईडब्ल्यूएस है। तो मैंने यहाँ पर कैटेगरी चूज़ कर ली। तो यहाँ पर nationality citizen of India, normally citizen of India ही हुआ करते हैं। तो यहाँ पर एलिजिबिलिटी इसके लिए है टेंथ। और अदर रिलैक्सेशन में जब मैं क्लिक करता हूँ तो departmental candidate with three year continuous service in central government.
अगर कोई इसी डिपार्टमेंट में यानी इन्हीं डिपार्टमेंट में कोई काम कर रहा होगा और उसके पास तीन साल का एक्सपीरियंस होगा तो उसको ये वाला ऑप्शन सिलेक्ट करना है और उसको बाकी जो बेनिफिट्स है वो उसको मिलेंगे।
तो यहाँ पर आप I agree पे आप क्लिक करेंगे। यहाँ पर शो हो रहा है कि जो आपने डिटेल दे दी ये कभी चेंज नहीं हो जाएगी। तो आपने होशियारी से ये एप्लीकेशन भरना है। तो यहाँ पर एप्लीकेशन जनरेटेड सक्सेसफुली दिखा रहा है। मैंने ओके पे क्लिक किया। तो यहाँ पर आप मैंने मदर्स नेम डालना है एज़ पर स्कूल रिकॉर्ड। यहाँ पर मैंने रिलीजन को चूज़ करना है। तो यहाँ पर मैंने मोबाइल नंबर और यहाँ पर मैंने आधार नंबर देना है। मैंडेटरी नहीं है, दे दे सकते हो, दे भी नहीं सकते हो, लेकिन अच्छा होगा कि आप आधार नंबर दे दे। यहाँ पर मैरिटल स्टेटस आप चेक कर सकते हो, सिंगल हो या मैरिड हो। यहाँ पर आइडेंटिफिकेशन मार्क।
यानी अगर आपकी बॉडी पे कोई निशान होगा जैसे कि एमोल ऑन फेस या और कोई निशान होगा आपकी बॉडी पे, तो यहाँ पर आप राइट करेंगे।
और यहाँ पर स्टेट ऑफ ऑरिजिन यहाँ पर डालना है कि आप किस स्टेट से हो। यहाँ पर डोमिसाइल फ्रॉम आपने यहाँ पर डेट देना है कि आप इस स्टेट में कहाँ किस डेट से रहते हो। और यहाँ पर डोमिसाइल टू यानी कब तक रहते हो। तो यहाँ पर नीचे आएंगे, यहाँ पर विलेज आप अपना टाइप करेंगे, विलेज नाम, और यहाँ पर स्टेट को आप चूज़ करेंगे और यहाँ पर आप डिस्ट्रिक्ट को चूज़ करेंगे और यहाँ पर पोस्ट ऑफिस को चूज़ करेंगे और यहाँ पर पिन कोड को आप चूज़ करेंगे। नीचे आएंगे और अगर ऊपर जाकर जो ऊपर आपने एड्रेस दिया वो सेम है तो यहाँ पर आप चेक करेंगे तो सारा एड्रेस नीचे आएगा।
यहाँ नीचे आप कास्ट को चूज़ करेंगे कि आपकी कास्ट क्या है, unreserved, S T, S C, O B C. यहाँ पर सब कास्ट को आप चूज़ कर सकते हो, लिख सकते हो।
तो यहाँ पर आपकी पर्सनल डिटेल कंप्लीट हो जाएगी। फिर आप यहाँ पर आएंगे एजुकेशन डिटेल्स, टेंथ का रोल नंबर देंगे यहाँ पर, जो आपने मार्क्स कार्ड पे आपका रोल नंबर होगा, स्कूल रोल नंबर यानी स्कूल बोर्ड रोल नंबर। तो यहाँ पर आप कॉलेज नेम लिखेंगे या स्कूल नेम देंगे, जिस स्कूल से आप टेंथ पास कर चुके हो उस स्कूल का नाम देंगे। तो आप किस स्टेट में थे, वो स्कूल किस स्टेट में है वो यहाँ पर नाम उसका देंगे। और यहाँ पर किस बोर्ड से है वो बोर्ड भी यहाँ देंगे। और किस ईयर में आपने क्वालिफाई किया और कितने मार्क्स, टोटल मार्क्स कितने थे और आपने कितने मार्क्स लाए हैं। अगर आपके मार्क्स कार्ड पे सी जी पी ए ग्रेड होगा तो यहाँ पर आप टिक करेंगे।
टिक करने के बाद आपने यहाँ पर अपने मार्क्स ग्रेड्स में देने हैं या आपने अपने मार्क्स सी जी पी ए में देने हैं।
तो यहाँ पर आप क्वालिफिकेशन, जो एक्स्ट्रा क्वालिफिकेशन आपके पास होगी, टेंथ होगी, ट्वेल्थ, जो ट्वेल्थ होगी, ग्रेजुएशन होगी, वो यहाँ पर डाल देंगे। जैसे ट्वेल्थ मैंने यहाँ पर डाल दिया और जो ट्वेल्थ बोर्ड रोल नंबर था यहाँ पर डालना है, किस हायर सेकेंडरी से या किस स्कूल से क्वालिफाई किया है आपने ट्वेल्थ, यहाँ पर डाल देंगे। स्टेट, किस स्टेट में वो स्कूल था, हायर सेकेंडरी था, तो यहाँ पर आपने वो डालना है। बोर्ड एग्ज़ाम आपने यहाँ पर चूज़ करना है, किस ईयर में आपने पास किया, टोटल मार्क्स कितने में से थे, कितने मार्क्स आपने हासिल किए। अगर सी जी पी ए में है या सी पी ए में यहाँ पर चेक करना है तो यहाँ पर आप वो ग्रेड्स दे सकते हो। तो यहाँ पर आपने ट्रेड को चूज़ करना है।
और यहाँ पर आपने जो एक्सपीरियंस है रेस्पेक्टिव ट्रेड में वो भी आप चूज़ कर सकते हो। तो अगर आपके पास एक्सपीरियंस या ट्रेड नहीं है तो आप यहाँ पर इसको ऐसे ही छोड़ दे, छोड़ सकते हो। अगर आपके पास है कुछ तो आप यहाँ पर इंस्टीट्यूट का नाम देंगे और गवर्नमेंट है, प्राइवेट है, उसका भी नाम देंगे। गवर्नमेंट होगा तो गवर्नमेंट, प्राइवेट होगा तो प्राइवेट। और यहाँ पर रिकॉग्नाइज्ड बाय कि वो इंस्टीट्यूट कहाँ से रिकॉग्नाइज्ड है, किससे रिकॉग्नाइज्ड है और एक्सपीरियंस आपने कितनी है, आपके पास एक्सपीरियंस कितनी है। तो यहाँ पर <clears throat> और कितने साल और कितने मंथ की एक्सपीरियंस आपके पास है, तो आप यहाँ पर वो ऐड भी कर सकते हो। अगर और कोई डिटेल आपने देनी है कि आपने जैसे यहाँ पर आपके पास अगर टाइपिंग स्पीड भी होगी तो यहाँ पर डाल देंगे इंस्टीट्यूट नेम, गवर्नमेंट है और या प्राइवेट इंस्टीट्यूट है तो यहाँ पर डाल देंगे। तो यहाँ पर रिकॉग्नाइज्ड किस, रिकॉग्नाइजेशन किससे है वो भी डाल देंगे और कितने साल की एक्सपीरियंस है, कितने मंथ की एक्सपीरियंस है वो भी डाल देंगे। यहाँ पर आप ऐड भी कर सकते हो। अगर आपने कुछ गलती कर बैठे तो यहाँ पर डिलीट भी कर सकते हो। तो यहाँ पर आर you sure, yes, यहाँ पर मैंने डिलीट किया। अगर आप इसको भी डिलीट करना चाहते हो, कोई गलती कर बैठे तो डिलीट कर सकते हो। तो यहाँ पर फिर आप अदर डिटेल में आएंगे तो एम्प्लॉयमेंट एक्सचेंज तो आप होंगे तो यस करेंगे, तो यहाँ पर आप अपनी डिटेल देंगे, नहीं होंगे तो नो करेंगे। अगर होंगे तो रजिस्ट्रेशन नंबर देंगे, रजिस्ट्रेशन डेट देंगे, एम्प्लॉयमेंट एक्सचेंज नेम देंगे, एम्प्लॉयमेंट एक्सचेंज स्टेट देंगे। तो यहाँ पर एम्प्लॉयमेंट एक्सचेंज डिस्ट्रिक्ट देंगे, तो यहाँ पर एक्सचेंज एड्रेस देंगे। अगर नहीं होंगे तो नॉर्मली जिसने न्यूली अप्लाई किया है उसको नो रखना है। तो यहाँ पर आपने अपलोड डॉक्यूमेंट्स पे यहाँ पर क्लिक करना है। आपने यहाँ पर फ़ोटो को चूज़ करना है अपनी गैलरी में से। इस तरह आपने फ़ोटो को चूज़ करना है अपनी गैलरी में से जैसे। तो यहाँ पर अपना फ़ोटो चूज़ करेंगे, फिर यहाँ पर ओपन पे क्लिक करेंगे तो फ़ोटो अपलोड हो जाएगा।
लेकिन फ़ोटो का साइज़ 10 के बी टू 25 के बी तक होना चाहिए, वो भी जे पी ई जी फॉर्मेट में। तो यहाँ पर डॉक्यूमेंट्स शो हो जाएगा कि आपने फ़ोटो को अपलोड किया, यहाँ पर शो हो जाएगा। तो फिर आप साइन को अपलोड करेंगे, सिग्नेचर को अपलोड करेंगे, उसका भी साइज़ होना चाहिए 10 टू 25 के बी। तो जब आप अपलोड करेंगे तो उसका भी यहाँ पर हो जाए, शो हो जाएगा। और यहाँ पर आपने आईडी प्रूफ को अपलोड करना है, Aadhaar, PAN card, driving licence, voter ID या पासपोर्ट। आप इसमें से किसी भी को, आ, किसी भी कार्ड को आप आईडी प्रूफ यहाँ पर शो कर सकते हो। यहाँ पर आपने आ, आ, उस आईडी प्रूफ का नंबर देना है और उसका साइज़ होना चाहिए थर्टी टू सिक्सटी और थर्टी टू फिफ्टी के बी और इसको भी अपलोड करेंगे। नीचे जाके टेंथ सर्टिफिकेट को भी आप अपलोड करेंगे और उसका भी नंबर यानी रजिस्ट्रेशन नंबर यहाँ देंगे।
और चूज़ फाइल पे क्लिक करके उसको अपलोड करेंगे। आपने सारे डॉक्यूमेंट्स अपलोड किए। आप यहाँ पर एक और एक और ऑप्शन है, आप यहाँ पर लाइव फ़ोटो आप उठाएंगे, अपना लाइव फ़ोटो भी उठा सकते हो। तो यहाँ पर सारे डॉक्यूमेंट्स अपलोड हो गए। अब हमने डिक्लेरेशन पे क्लिक करना है। नीचे जाके हमने एग्ज़ाम सिटी हमने चूज़ करना है। देखिए जो जो भी आपके स्टेट का नियर बाई यहाँ पर सिटी होगी उसको आप चूज़ करेंगे। जो भी नज़दीक ही आपके लिए होगा उसको आप चूज़ करेंगे। यहाँ पर प्रेफरेंसेस पाँच दी गई है, आप चाहो तो पांचों को चूज़ कर सकते हो, आप चाहो तो दो तीन को चूज़ कर सकते हो, लेकिन चूज़ करना यहाँ पर ऐसा है कि आप वही चूज़ करेंगे जो बहुत क्लोज़ हो। और यहाँ पर पोस्टिंग रीजन को आप चूज़ करेंगे कि आपकी पोस्टिंग कहाँ होनी चाहिए। अगर jammu kashmir से हो तो नॉर्थ चूज़ करिएगा, और अगर बाकी स्टेट से हो तो आप गूगल सर्च में जाके चेक करेंगे कि आप किस स्टेट से हो और वो किस रीजन में पड़ता है। East, west, north, south, central west या सेंट्रल ईस्ट या साउथ वेस्ट में आप, आप आते होंगे तो चूज़ करिएगा। और यहाँ भी प्रेफरेंस देनी है, आप आ, सात प्रेफरेंस दे सकते हो। तो अगर जहाँ आपकी सिलेक्शन नहीं हुई तो आप दूसरी प्रेफरेंस जाके वहाँ सेलेक्ट हो सकते हो। अच्छी तरह प्रेफरेंस दीजिएगा क्योंकि ये पोस्टिंग के लिए है। तो यहाँ पर प्रेफरेंस सारी देने के बाद आप फिर नीचे जाके डिक्लेरेशन पे आप क्लिक करेंगे। डिक्लेरेशन पे क्लिक करने के बाद यहाँ पर आप जैसे ही दोनों को आप चेक करेंगे तो यानी डिक्लेरेशन पे क्लिक करने के बाद यहाँ पर आप प्लेस लिखेंगे का आप किस ब्लॉक से हो, यानी तहसील से हो या ब्लॉक से हो, वो यहाँ पर आप डाल देंगे, या टाउन से हो वो प्लेस वहाँ पर डाल देंगे। यहाँ पर आप कैप्चा फिल करेंगे, कैप्चा समझ में ना आए तो रिफ्रेश कैप्चा पे आप क्लिक करेंगे। सारी डिटेल आपने दे दी। आप यहाँ पर प्रीव्यू एंड सबमिट बटन पे आप क्लिक कर सकते हो। तो सबमिट बटन पे क्लिक करने के बाद एक एप्लीकेशन डाउनलोड हो जाएगी, यानी एक एप्लीकेशन आपके सामने आ जाएगी। आप प्रीव्यू देखेंगे उसका और सबमिट करेंगे और वो एप्लीकेशन आप उसका प्रिंट आउट निकाल सकते हो और सेव रख सकते हो। तो मेरी कोशिश होगी कि इस पर लगातार अपडेट्स आपको देता रहूं और भी बाकी जॉब्स अपडेट्स मैं लाता रहता हूं। तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। अगर ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रहा तो इस वीडियो को लाइक कीजिए और इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Good bye, thank you.